हेलो दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ इकोनॉमी का, जो आपके जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे वो प्री हो चाहे या फिर वो मेंस हो। स्पेशली प्री की अगर मैं बात करूँ, पीवाईक्यू भी आ चुका है इसके ऊपर। टॉपिक का नाम है Bonds. टॉपिक का नाम है सर Bonds. क्या है Bonds? सर Bonds के लिए आपको, आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा कि Bonds हैं क्या, Bonds क्या और मार्केट इंटरेस्ट रेट का रिलेशनशिप क्या और यील्ड का रिलेशनशिप क्या है। इसी से क्वेश्चन आ जाता है स्टैटिक पार्ट में, डायरेक्टली क्वेश्चन आया हुआ है अगर आप पीवाईक्यू आप एनालाइज कर रहे हैं तो। तो शुरू करते हैं सेशन। क्या है Bonds? सर हर एक कॉर्पोरेट के पास, अभी हम कॉर्पोरेट का एग्जांपल लेके चल रहे हैं, हर एक कॉर्पोरेट के पास एक टूल होता है जिससे वो पैसे रेस करता है। वो मेजरली दो टूल्स होते हैं, थ्रू इक्विटी और थ्रू Bonds. थ्रू इक्विटी, अब जैसे शार्क टैंक चल रहा है तो आपने इक्विटी वर्ड तो सुना होगा, क्या होता है सर? क्या होता है कि जब ओनर्स या प्रमोटर्स जो होते हैं अपनी कंपनी का कुछ परसेंटेज सेल कर देते हैं पैसा उठाने के लिए, उसे हम कहते हैं इक्विटी, उसको कहते हैं इक्विटी डाइल्यूजन। इक्विटी हम सेल कर देते हैं, ये एक है एक मेथड, एक टूल। दूसरा है थ्रू डेट। डेट का मतलब होता है सर लोन, लोन उठा लिया मार्केट से, डेट का मतलब होता है लोन। जैसे मैं आपको दिखाऊं डायरेक्ट, जैसे अगर कोई बोले कि डेट क्या है तो डेट लोन, कंपनी ने लोन उठाया। लोन किसके थ्रू उठा सकती है सर? दो तरीके हैं, एक तो वाया बैंक, बैंक से डायरेक्ट उठा ले, और एक सर वाया पब्लिक, पब्लिक से हम डायरेक्ट उठा रहे हैं। कैसे? देखो अब इस चीज को समझो, पब्लिक से उठा, ठीक है, इसको एक पूरा डिटेल में समझते हैं। सर देखिए, मान लीजिए एक एक्स वाई जेड कॉर्पोरेशन है, बस समझते जाइए सुनते जाइए, आपका अपने आप आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है सर। मान लीजिए एक X Y Z limited corporation, X Y Z limited corporation company है, ठीक है सर, कंपनी। इसने कहा कि यार मुझे पैसा चाहिए, तो क्या करा इन्होंने, बॉन्ड इश्यू करे मार्केट। बॉन्ड कैसे इश्यू करेंगे? ये इश्यू करेंगे बॉन्ड। बॉन्ड कुछ ऐसा होगा, कुछ एक स्लिप पेपर की फॉर्म में, स्लिप पेपर की फॉर्म में ऐसा कि सही हमें चाहिए hundred rupees per person at the rate of ten percent. मतलब पब्लिक से दरखास्त कर रहे हैं कि आप हमारे Bonds खरीदिए, हमें सौ रुपए दीजिए, बदले में हम साल में आपको इसके ऊपर दस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट देंगे। सिंपल। इन्होंने कहा कि मुझे आप लोन दीजिए, मैं आपको दस परसेंट का इंटरेस्ट दूंगा। सिंपल। इन्होंने बैंक से नहीं लिया, ये पब्लिक से ले रहे हैं, बस ये पब्लिक से ले रहे हैं, ठीक। और इसकी मैच्योरिटी पीरियड है, इसकी मैच्योरिटी पीरियड है मान लीजिए Five years. मतलब मतलब सर पाँच साल के बाद ये कंपनी आपको री इशू कर देगी, क्या? प्रिंसिपल अमाउंट रीपे कर देगी। प्रिंसिपल अमाउंट पाँच साल के बाद रीपे कर देगी। जैसे फिक्स्ड डिपॉजिट का कल्चर होता है कि उसका एक मैच्योरिटी पीरियड होता है कि आपने एफडी में पाँच साल के लिए पैसा डाला, पाँच साल बाद आपको इंटरेस्ट तो उसमें मिल रहा है हर साल, पाँच साल बाद प्रिंसिपल अमाउंट भी रीपे हो जाएगा, प्रिंसिपल अमाउंट भी रीपेमेंट हो जाएगी, प्रिंसिपल रीपेमेंट। ठीक है सर, ये चीज आपको समझ आ गई बॉन्ड के बारे में। बॉन्ड बहुत टाइप के होते हैं, गवर्नमेंट भी इश्यू करती है, कॉर्पोरेट हाउसेस भी इश्यू करते हैं, और अब तो आप ये कह सकते हैं कि सस्टेनेबल, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर या फिर जो आप कह सकते हैं कि लोकल लेवल पे जो म्यूनिसिपैलिटीज होती है वो भी इशू करना उन्होंने शुरू कर दिया है। इंदौर म्यूनिसिपैलिटी है, उन्होंने ग्रीन बॉन्ड इशू करे थे, अगर आपको पता हो, सस्टेनेबल ग्रोथ को और सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करने के लिए। तो ये हो गया फाइनेंस बॉन्ड का बेसिक, बॉन्ड का बेसिक कि इशू करा पब्लिक से, पब्लिक ने पैसे दिए, इनको कहा दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट में देंगे, डन। अब एक और चीज सर, बॉन्ड और म्यूचुअल फंड में एक बहुत बेसिक डिफरेंस है। बॉन्ड और म्यूचुअल फंड में एक बहुत बड़ा बेसिक डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है सर? बॉन्ड जो है ना वो सिक्योरिटी है। Bond is considered to be a security, whereas mutual fund is not. Mutual fund को हम डिटेल में किसी और क्लास में कवर करेंगे, पर अभी मैं डिफरेंस बता रहा हूँ। नॉट सिक्योरिटी का क्या मतलब हुआ सर? सिक्योरिटी का यह मतलब हुआ कि आप, कि आप सर इसे ट्रेड कर सकते हैं, आप इसे बाय एंड सेल कर सकते हैं सेकेंडरी मार्केट में, बाय एंड सेल कर सकते हैं। जैसे शेयर्स जो होते हैं आप उसे बाय कर सकते हैं, आप उसे सेल कर सकते हैं at discount rate, at premium rate. Similarly bond को भी आप बाय एंड सेल कर सकते हैं, वेयर एज म्यूचुअल फंड्स को आप बाय एंड सेल नहीं कर सकते। ठीक है सर, ये बात समझ आ गई, ये बात आपको समझ आती है बॉन्ड के बारे में। सिंपल है, it's an instrument to raise amount and it's a security also because you can trade that in a secondary market, you can trade that in a secondary market. ठीक है, अब इसका दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, अब इसका दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए सर क्या है सर। सर एक बात बताइए, एज अ जनरल पब्लिक, मैं मान लीजिए मैं बॉन्ड में इन्वेस्ट कर रहा हूं, मैं बॉन्ड में इन्वेस्ट कर रहा हूं, मैं बॉन्ड में इन्वेस्ट क्यों कर रहा हूं, मतलब क्यों करना चाहूँगा मैं, क्यों कंपनी को पैसा दूँ? मैं तो ये पैसा बैंक में जाके सेविंग अकाउंट खुलवा लेता हूँ या एफडी खोल लेता हूँ, मैं कंपनी को क्यों दूँ? सर इसका रीजन ये होगा कि अगर मैं कह रहा हूँ कि एक कंपनी ने, एक कंपनी ने, समझिए बड़ा कंसेप्चुअल पार्ट है, डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। मान लीजिए बॉन्ड इशू करा एक्स वाई जी ने, एक्स वाई जी ने बॉन्ड इशू करा, बॉन्ड इशू करा, बॉन्ड स्लिप पेपर कुछ ऐसा था, ठीक है, hundred rupees at the rate of ten percent. अब सर मैं दस परसेंट में यहाँ इन्वेस्ट क्यों करूँ? मैं बॉन्ड में as a public general knowledge लगाइए तभी इन्वेस्ट करूँगा जब मुझे मार्केट इंटरेस्ट रेट कम मिल रहा होगा। मार्केट इंटरेस्ट रेट आप बैंक रेट या बैंकिंग में जो सेविंग अकाउंट रेट या एफडी का रेट है उससे आप अभी के लिए फिलहाल समझ सकते हैं। मार्केट इंटरेस्ट रेट जो है मान लीजिए अभी नाइन परसेंट चल रहा है, तो यार ये सेंस बनाता ना कि मैं नौ परसेंट में इन्वेस्ट क्यों करूँगा जब मुझे दस परसेंट मिल रहा है सौ रुपए का। ठीक है, मतलब यहाँ पर मुझे दस रुपए एज इंटरेस्ट इनकम मिल रही है, यहाँ मुझे सिर्फ नौ रुपए मिलेगी, सिंपल सी बात है। तो मैं बॉन्ड में इन्वेस्ट करूँगा, तो मैं बॉन्ड में इन्वेस्ट करूँगा। अब देखो, अब ये बात तो ठीक है, समझ आ गई सर कि बॉन्ड में हम इन्वेस्ट कर रहे हैं क्योंकि हमें मार्केट रेट ज्यादा मिल रहा है, पर ये मार्केट इंटरेस्ट रेट वॉलेटाइल भी तो है, ये वॉलेटाइल भी तो है, ये कभी इंक्रीज भी हो सकता है, ये वॉलेटाइल भी है, ये इंक्रीज भी हो सकता है कभी, ये वॉलेटाइल है, ये सर कभी इंक्रीज भी हो सकता है। मान लीजिए सर, मान लीजिए मार्केट इंटरेस्ट रेट जो है वो ट्वेल्व परसेंट हो गया, वो ट्वेल्व परसेंट हो गया, और मैंने तो इन्वेस्ट करा हुआ था दस परसेंट में, मैं इस बॉन्ड को क्यों होल्ड करूँगा? मुझे अब बारह परसेंट मार्केट में इंटरेस्ट रेट मिल रहा है, तो मैं बॉन्ड को दस परसेंट में बॉन्ड में क्यों इन्वेस्ट करूँ, क्यों इन्वेस्ट करूँ? ठीक है, अब एक चीज सुनिए, ये इंसान मान लीजिए ये मैं हूँ, ये मैं हूँ, मैं इस बॉन्ड को मैंने सौ रुपए में, कॉस्ट ऑफ बॉन्ड कितनी है सौ रुपए, मैंने सौ रुपए में खरीदा, सर मेरे को मिल रहा है दस रुपए इंटरेस्ट इनकम, इंटरेस्ट इनकम दस रुपए, और वहाँ मुझे मिल रहा है बारह परसेंट। सर मैं इसको चाहूँगा कि बेच दूँ, get rid of the bond. कैसे सर, क्यों बेचूँगा और दूसरा क्यों खरीदेगा? सर मुझे डर है कि इस बॉन्ड का प्राइस कम हो रहा है मार्केट में। सिंपल सी बात है, कोई इंसान होगा वो इस बॉन्ड को क्यों खरीदेगा जब उसको बारह परसेंट मिल रहा है? वो इस बॉन्ड को तब खरीदेगा जब ये बॉन्ड डिस्काउंटेड वैल्यू पे सेल कर दिया मैंने, डिस्काउंटेड वैल्यू पे सेल कर दिया। मान लीजिए मैंने इस बॉन्ड की कीमत बोल दी कि यार मैं एट्टी रुपीज में सेल कर रहा हूँ, एट्टी रुपीज ये डिस्काउंटेड वैल्यू है, ये डिस्काउंटेड वैल्यू है, इसको मैं सेल कर रहा हूँ डिस्काउंटेड वैल्यू पे। तो क्या अब दूसरा इंसान खरीदेगा इसको अस्सी रुपए में? मेरे से खरीदेगा सर, अस्सी रुपए में खरीदेगा। कैसे सर? देखो मान लीजिए, मान लीजिए।
बॉन्ड की प्राइस थी सौ रुपए फॉर मी, कॉस्ट ऑफ बॉन्ड जिसको मैंने कहा वो था हंड्रेड रुपीज। अब मैं इसको सेल करना चाहता हूं एट्टी रुपीज में, एट्टी रुपीज में मैंने सेल करा एट्टी रुपीज में डिस्काउंटेड वैल्यू पे, डिस्काउंटेड पे। दूसरा इंसान इसको परचेस करेगा, परचेस करेगा सर, क्योंकि current market rate interest rate क्या है सर, ट्वेल्व परसेंट चल रहा है, और मैंने जो खरीदा वो, वो at the rate of ten percent था। मतलब यहां पर इंटरेस्ट इनकम दस रुपए है। इस इंसान ने मुझसे अस्सी रुपए में खरीद लिया, इसकी कॉस्ट ऑफ बॉन्ड आ गई कॉस्ट एट्टी रुपीज, लेकिन इसे इंटरेस्ट कितना मिल रहा है, इंटरेस्ट ये दस रुपए ही मिलेगा, इंटरेस्ट ये दस रुपए ही मिलेगा। अब कैलकुलेट कर लीजिए, एक अमाउंट है एक्स, इसमें मेरे को इंटरेस्ट मिल रहा है टेन, एट्टी पे, एक मिनट, कॉस्ट है अस्सी, उसको इंटरेस्ट मिल रहा है टेन, उसको इंटरेस्ट मिल रहा है टेन, मतलब कोई अमाउंट होगी एट्टी पे, एट्टी पे मुझे एक रेट ऑफ इंटरेस्ट है, एक रेट ऑफ इंटरेस्ट है, और वो rate of interest ten rupees है। तो अगर क्वेश्चन मार्क देखें, ये आ गया ten by eighty into hundred, काट दीजिए, one by eight, one by eight, twelve point five percent. मतलब ये इंसान जो सेकेंडरी मार्केट में मुझसे अस्सी रुपए का बॉन्ड खरीद रहा है वो फायदे में है, क्योंकि उसे साढ़े बारह परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है और मार्केट में अभी भी बारह percent rate of interest. Logic समझे, लॉजिक समझे इसका। दोबारा इसको एक और बार एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, दोबारा दोबारा समझ, फास्ट फॉरवर्ड में। भाई मैंने बॉन्ड खरीदा था एक कंपनी ने, कंपनी थी एक्स वाई जेड, इसने बॉन्ड इश्यू करा हंड्रेड रुपीज का, टेन रुपीज, टेन परसेंट। मैंने इसको परचेस करा, मैंने इसको परचेस करा, मुझे इंटरेस्ट इनकम थी दस रुपए, इंटरेस्ट इनकम थी दस रुपए। तब market interest rate, market interest rate तब जो था वो नौ परसेंट था, इंटरेस्ट रेट नौ परसेंट था। लेकिन ऑल ऑफ सडन कोई रीजंस की वजह से मार्केट इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व परसेंट हो गया, मार्केट इंटरेस्ट रेट ट्वेल्व परसेंट हो गया। अब मेरे लिए इस बॉन्ड को होल्ड करना सही नहीं है क्योंकि इसकी वैल्यू डिग्रेड होती जाएगी, इसकी वैल्यू डिग्रेड होती जाएगी। अच्छा, उसने खरीदा, उसको फायदा हो रहा है, मैं क्यों बेच रहा हूं? मैंने इसलिए अस्सी रुपए में बेच दिया क्योंकि मुझे डर था कहीं कल को इसकी वैल्यू और कम ना हो जाए, साठ पचास का ना बेचना पड़ जाए, तो इसलिए अब मैंने इसको कितने में बेचा, एट्टी पे, ठीक है। अब मैंने इसको बेचा एट्टी रुपीज में, डिस्काउंटेड वैल्यू पे, एट्टी रुपीज पे। इस बंदे ने खरीदा एट्टी रुपीज में, जो पर्सन सेकेंडरी मार्केट में था, पर्सन टू, सेकंड पर्सन, इसने खरीदा एट्टी रुपीज में बॉन्ड।
इंटरेस्ट, इंटरेस्ट अभी भी दस रुपए, क्योंकि स्लिप क्या थी, स्लिप में लिखा हुआ था कि भैया सौ रुपए दो टेन परसेंट पे फाइव इयर्स के लिए, ठीक है। इंटरेस्ट इनकम दस रुपए, मतलब इसको इंटरेस्ट इनकम दस रुपए मिल रही है उस बॉन्ड की स्लिप होल्ड करने पे, दस रुपए मिल रही है, मतलब अस्सी रुपए पे कुछ परसेंटेज पे इसको दस रुपए मिल रहा है, और ये कुछ नहीं है साढ़े बारह परसेंट पे इसको दस रुपए मिल रहा है, साढ़े बारह परसेंट पे। तो ये हमेशा फायदे में रहेगा क्योंकि इसको अस्सी रुपए में जो इंटरेस्ट मिल रहा है वो सौ मिल रहा है। मैं सौ का खरीद के मुझे इंटरेस्ट इनकम दस रुपए मिल रही थी, इसको अस्सी पे दस रुपए मिल रही है, मतलब इफेक्टिव, इफेक्टिव इंटरेस्ट रेट साढ़े बारह परसेंट है जो मार्केट से ज्यादा है, हेंस ये फायदे में है। तो इससे मैं एक रिलेशनशिप डिराइव कर सकता हूं, रिलेशनशिप डिराइव कर सकता हूं क्या, कि जब भी market rate, market interest rate increase होगा, जब भी मार्केट इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होगा वैल्यू ऑफ बॉन्ड कम होगा, वैल्यू ऑफ बॉन्ड डिक्रीज हो जाएगी, वैल्यू ऑफ बॉन्ड डिक्रीज हो जाएगी, वैल्यू ऑफ बॉन्ड डिक्रीज हो जाएगी, लेकिन जो पर्सन इसको परचेज करेगा उस टाइम पे उसकी यील्ड बढ़ जाएगी, यील्ड बढ़ जाएगी। यील्ड कुछ नहीं होता सिंपल टर्म्स में, रिटर्न को यील्ड कहते हैं। जैसे इसके लिए साढ़े बारह परसेंट में मिल रहा है जबकि मार्केट इंटरेस्ट रेट बारह परसेंट है, ये यील्ड बढ़ गया। तो मार्केट इंटरेस्ट रेट बढ़ा, नौ से बारह परसेंट हुआ, वैल्यू ऑफ बॉन्ड कम हो गया, सौ रुपए का था मुझे अस्सी का बेचना पड़ गया, लेकिन यील्ड बढ़ गई। जिसने इसको सेकेंडरी मार्केट में खरीदा उसके लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया, बारह से साढ़े बारह परसेंट हो गया। वाइसा वर्सा भी ट्रू है, मार्केट इंटरेस्ट रेट घटेगा, बॉन्ड की वैल्यू उठेगी, यील्ड कम होगी। ये इसका ऑपोजिट सेंस में चीज है, ठीक है। ये आपको आई होप ये कंसेप्ट आपको अच्छी तरह से समझ आ गया हो कि ये रिलेशन क्या है, इसके ऊपर एक डायरेक्ट स्टेटमेंट आई हुई है पीवाईक्यू, ठीक है। चलो देखते हैं अपना पीपीटी देख लेते हैं। जैसे मैंने बताया गवर्नमेंट बॉन्ड होते हैं, गवर्नमेंट बॉन्ड में बहुत सारे बॉन्ड होते हैं। एक होता है ट्रेजरी बॉन्ड, ट्रेजरी बॉन्ड करके, ट्रेजरी बॉन्ड होता है short yield bond, short term bond के लिए, शॉर्ट पीरियड के लिए। ये इश्यूड एट डिस्काउंट होता है, मतलब इश्यूड एट डिस्काउंट, इसमें इंटरेस्ट रेट नहीं है, issued at discount and redeemed at par, and redeemed at par. मतलब इसको मैं इश्यू कर रहा हूं, मान लीजिए इसकी ओरिजिनल वैल्यू जो थी सौ रुपए की थी, गवर्नमेंट ने इसको इश्यू करा नब्बे रुपए में, और इसको जब रिटर्न करने की बारी आई, इसको जब प्रिंसिपल अमाउंट को वापस पे करने की बारी आई तो सौ रुपए में इसको रिडीम कर दिया। मतलब इश्यू मैंने नब्बे रुपए में करा, मतलब किसी कस्टमर ने या फिर किसी पब्लिक ने गवर्नमेंट को नब्बे रुपए दिए होंगे, लेकिन जब वो अपने पैसे वापस लेने गया प्रिंसिपल अमाउंट को मैच्योरिटी पीरियड में, तो उसको सौ रुपए मिल गया, तो दस रुपए यहां पर उसने अर्न करा।
ये डायरेक्ट मतलब होता है ट्रेजरी बिल का, ट्रेजरी बिल या ट्रेजरी बॉन्ड, आप जो भी कर सकते हैं। कॉर्पोरेट बॉन्ड सिंपल है, म्यूनिसिपल बॉन्ड्स जैसे मैंने अभी आपको कहा था ग्रीन बॉन्ड्स, ग्रीन बॉन्ड्स ही समझ आ रहे हैं कि बॉन्ड्स इश्यू करें पैसा उठाने के लिए, किस चीज के लिए, सस्टेनेबल प्रैक्टिस या सस्टेनेबल इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने के लिए, उस जगह के लिए हमने यूज करते हैं ग्रीन बॉन्ड्स, उस जगह के लिए ग्रीन बॉन्ड्स। चलते हैं आगे, देखिए वही इनवर्स रिलेशन की बात कर रहा है, वही इनवर्स रिलेशन की बात कर रहा है। Bond prices and market interest rate have an inverse relationship, जो हमने अभी देखा। When rates rises bond price fall and vice versa. ये हमने डिटेल में करा, ये डायरेक्ट लाइन लिखी होती है लेकिन मैंने आपको परसेंटेज में बढ़ा दिया। सिंपल वही सौ रुपए का था, एट्टी में सेल करा, इसमें अर्लियर मुझे दस रुपए इंटरेस्ट इनकम मिल रही थी, अब इस बंदे को दस रुपए मिलेंगे, इसको अस्सी पे दस रुपए का मिल रहा है, मतलब इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो साढ़े बारह परसेंट है, मार्केट परसेंट जो था वो बारह परसेंट, तो ये इंक्रीज है, इनवर्स रिलेशन डायरेक्ट, कोई दिक्कत ही नहीं है इसमें। वही पूरी स्टोरी इन्होंने बताई, वही पूरी स्टोरी इन्होंने बताई। अच्छा, कुछ फैक्टर्स हैं जो बॉन्ड के प्राइस को अफेक्ट करते हैं, जैसे हमने कहा इंटरेस्ट रेट तो हम समझ चुके हैं कैसे अफेक्ट करते हैं। <clears throat> दूसरा है sir credit risk, credit risk भी अफेक्ट करता है सर। जैसे फॉर एग्जांपल अगर किसी कंपनी की रेटिंग्स होती हैं कि क्रेडिट वर्दीनेस कितनी है, क्रेडिट रेटिंग्स देती हैं कुछ कंपनी, क्या यार इन्होंने पहले उधार लिया था तो क्या ये चुका पाए थे, इनकी रेटिंग्स होती है जैसे ट्रिपल ए या डबल ए की फॉर्म में रेटिंग्स दी जाती हैं। अगर कंपनी की रेटिंग्स अच्छी नहीं है तो जब वो बॉन्ड इश्यू करेगा तो उसका प्राइस कम ही होगा, क्योंकि पब्लिक का ट्रस्ट उस पर नहीं है, वो ट्रस्ट डेफिसिट है उसमें। सेम अगर कंपनी की रेटिंग बहुत अच्छी है तो वो अपने बॉन्ड्स को प्रीमियम पे सेल करेगा, प्रीमियम पे बेचेगा, तो ये वो इंपैक्ट है। मैच्योरिटी थोड़ा बहुत रोल प्ले करती है कि लंबे टाइम के लिए है, अगर ज्यादा मैच्योरिटी पीरियड है तो सिंपल सी बात है यार प्राइस कंपेयर करे, अगर कम मैच्योरिटी पीरियड है तो, तो ज्यादा प्राइस पे सेल करता है, क्योंकि पेशेंस लेवल इतना नहीं होता। इन्फ्लेशन भी अफेक्ट करता है, क्योंकि देखिए rising inflation erodes the purchasing power of bonds, fix payment leading to lower prices, leading to lower prices. Simple सी बात है यार, अगर बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन है तो परचेजिंग पावर तो इंसान की कम ही होगी, कम ही होगी, तो बॉन्ड का प्राइस कम हो जाता है। सिंपल है, कोई ज्यादा नहीं है। इंटरेस्ट रेट सबसे इंपॉर्टेंट, दूसरा क्रेडिट रिस्क। क्रेडिट रिस्क क्या है, कंपनी की अगर क्रेडिट वर्दीनेस अच्छी नहीं है तो सिंपल सी बात है कि भैया यार उसका जो बॉन्ड का प्राइस है वो कम पे ही बेचेगा, क्योंकि ट्रस्ट डेफिसिट है। सेम मैच्योरिटी, अगर बहुत लंबे टाइम पीरियड के लिए है तो ट्रस्ट दिखाना बहुत जरूरी है, इस टाइम के लिए वो कम प्राइस पे बेचेगा। सेम फॉर इन्फ्लेशन, ठीक, ये इसका प्राइस था। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, ज्यादा जरूरी नहीं है। बॉन्ड ड्यूरेशन, बॉन्ड ड्यूरेशन ठीक है, इसमें एक और चीज थी, एक बॉन्ड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, एक बॉन्ड जो काफी न्यूज में भी रहता है इस टाइम पे, वो है मसाला Bonds. वो है मसाला Bonds. मसाला बॉन्ड के समझते हैं मसाला बॉन्ड को आराम से। क्या है मसाला Bonds? मसाला इसलिए नाम आया क्योंकि इंडिया में ऑब्वियसली नोन फॉर स्पाइसेस है, ठीक है। अब समझो मसाला Bonds क्या है यार। मसाला Bonds का क्या मतलब है? Bonds denominated in Indian rupees. इसका एक एग्जांपल दूँगा, अपने आप मतलब समझ आ जाएगा। डिनोमिनेटेड इन इंडियन रुपीस मतलब सर मान लीजिए नॉमिनल एक्सचेंज रेट चल रहा है एक डॉलर सत्तर रुपए का, एक डॉलर सत्तर रुपए का, और इंडिया में, इंडिया ने इशू करा है मसाला बॉन्ड, इंडिया ने इशू करा है मसाला बॉन्ड डिस्क्राइबिंग, डिस्क्राइबिंग कि उसे सत्तर रुपए चाहिए, मान के चल लेते हैं सत्तर रुपए चाहिए, वो डिनोमिनेटेड है कि उसे सेवेंटी रुपीज चाहिए इंडिया को, इंटरनेशनली, इंटरनेशनली है, ठीक है, मसाला बॉन्ड बाहर इंडिया को चाहिए। डिनोमिनेटेड इन इंडियन रुपीस का मतलब है कि बॉन्ड में लिखा होगा कि मुझे सेवेंटी रुपीस चाहिए। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं इंडियन रुपीस रेस कर रहा हूं। बॉन्ड में लिखा हुआ है मुझे सेवेंटी रुपीस का वर्थ चाहिए। तो जब कोई फॉरेनर, जब कोई फॉरेनर ये बॉन्ड परचेज करेगा तो वो देखेगा कि यार ठीक है नॉमिनल एक्सचेंज रेट क्या है, एक डॉलर सत्तर रुपए का, उसने लिखा हुआ है सेवेंटी रुपीस, तो ये इन्वेस्ट करेगा वन डॉलर, ये इन्वेस्ट करेगा वन डॉलर। समझ गए? रेस करा इंडिया ने, इंडियन कंपनी है इंडिया की किसी कॉर्पोरेशन ने रेस करा मनी इंटरनेशनली, मतलब फॉरेन करेंसी में उसने रेस करा, लेकिन बस हाँ बॉन्ड में जो स्पेसिफिकेशंस थी वो जो थी वो थी इंडियन डिनोमिनेटेड करेंसी। उसने स्पेसिफाई करा कि मुझे सेवेंटी रुपीज चाहिए, सेवेंटी रुपीज चाहिए, सेवेंटी रुपीज। फॉरेनर ने क्या करा, फॉरेनर ने कहा ठीक है एक डॉलर की अभी कीमत, एक डॉलर की अभी कीमत सत्तर रुपए है, पे कर दिया, खत्म कर दिया। अब, अब सर मसाला बॉन्ड में एक बड़ी कमाल की चीज होती है। मसाला बॉन्ड में ये फॉरेन और ये Indian company, nominal exchange rate था एक डॉलर सत्तर रुपए, इशू करा, इसने इसको एक डॉलर दे दिया। For the timing sir क्या हुआ, नॉमिनल एक्सचेंज रेट शिफ्ट हो गया, नॉमिनल एक्सचेंज रेट शिफ्ट हो गया। कैसे? ये नॉमिनल एक्सचेंज रेट हो गया सर, ये नॉमिनल एक्सचेंज रेट हो गया, अब हो गया मान लीजिए एटी रुपीज, एटी रुपीज। तो सर अब क्या हुआ सर कि एक डॉलर अस्सी रुपए, मतलब कल को इंडियन ने पैसा उठाया एक डॉलर, इंडियन कंपनी को पे करना है, इंडियन कंपनी क्या एक डॉलर देगी? नहीं, उसने डिनोमिनेटेड करा था इंडियन रुपीस में, मतलब वो सत्तर रुपए देगी, वो सत्तर रुपए देगी। और सत्तर रुपए की आप इससे वैल्यू लगा सकते हैं कि ये एक डॉलर से कुछ कम पॉइंट पे आएगी, मान लीजिए zero point eight zero dollar देगी। समझ गए सर? एक डॉलर सत्तर रुपए था, डिनोमिनेटेड इन इंडियन रुपीस था, मतलब सत्तर रुपए की वैल्यू डिस्क्राइब करी हुई थी, फॉरेन कंपनी ने उसको वन डॉलर दे दिया। वन डॉलर जब उसने पे करा उसी टाइम पे nominal exchange rate one dollar is equal to eighty rupees में हो गया। अब जब इंडियन कंपनी की मैच्योरिटी डेट आ गई और उसे रीपे करना है तो वो वन डॉलर रीपे नहीं करेगी, वो देखेगी मैंने तो सेवेंटी रुपीस को डिनोमिनेट करा था और इस टाइम पे सेवेंटी रुपीस की वैल्यू कुछ जीरो पॉइंट एट जीरो डॉलर है। As a result, as a result sir, Indian company foreign exchange risk से सेफ है, फॉरेन एक्सचेंज रिस्क से सेफ, एक्सचेंज रिस्क से सेफ है। मतलब इस कंडीशन में तो उसको फायदा हो गया, उसे एक डॉलर देना ही नहीं पड़ा, उसे कितना देना पड़ा, उसे zero point eight zero dollar पे करने पड़े, zero point eight zero dollar पे करने पड़े। रिस्क जिसने फाइनेंशियल रिस्क उठाया, जिसने करेंसी या फॉरेन एक्सचेंज रेट रिस्क उठाया, वो कौन था? वो फॉरेनर था। इंडिया को फायदा और, अ, फॉरेनर को नुकसान। ये चीज थी कि फॉरेन एक्सचेंज रिस्क कौन उठाएगा, इस केस में कम इंडियन कंपनी नहीं उठाएगी, फॉरेन कंपनी उठाएगी, क्योंकि डिनोमिनेटेड है। दोबारा याद रखना, डिनोमिनेटेड सिर्फ स्लिप में मेंशन है कि बॉन्ड की कीमत सत्तर रुपए है, इसका मतलब ये नहीं है वो इंडियन करेंसी उठा रहे हैं। मनी जो रेज होगा वो भी फॉरेन करेंसी में होगा, जो रीपे होगा वो भी फॉरेन करेंसी में होगा। I hope आपको मसाला बॉन्ड का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। बाकी thank you, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।